हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल CIVIL ENGINEERING FUNDA में। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें और शेयर करना मत भूलिए। ठीक है, आज हम लोग पढ़ेंगे COMPASS के बारे में। COMPASS होता क्या है, इसका यूज़ क्या है, इम्पोर्टेंस क्या है CIVIL ENGINEERING में। तो COMPASS का यूज़ करते हैं हम जब हम किसी भी लाइन की डायरेक्ट मेजरमेंट करना हो, किसी भी लाइन का अगर हमें डायरेक्ट डायरेक्शन पता करना है तो उस केस में हम COMPASS का यूज़ करते हैं। जबकि अगर हमें किसी भी दो लाइनों के बीच का अगर एंगल पता करना है तो वो हम थियोडोलाइट से कर सकते हैं। लेकिन अगर हमें उसका नॉर्थ से अगर डायरेक्शन पता करना है, किसी फिक्स डायरेक्शन से उसकी डायरेक्शन पता करना है तो हम COMPASS का यूज़ कर सकते हैं। COMPASS बेसिकली तीन तरह के होते हैं। पहला है ट्रफ COMPASS. ट्रफ COMPASS में क्या होता है कि इसमें जो ग्रेजुएशंस होते हैं वो ज़ीरो टू फाइव डिग्री तक ही होते हैं। इसमें जो वेरिएशन होता है एंगल का वो ज़ीरो टू फाइव डिग्री तक ही होता है और इसका यूज़ हम जनरली प्लेन टेबल SURVEYING के लिए करते हैं। प्लेन टेबल SURVEYING में ओरिएंटेशन जब करना होता है तो उस केस में हम इस ट्रफ COMPASS का यूज़ कर सकते हैं। ट्रफ COMPASS को हम प्लेन टेबल के ऊपर रख देते हैं एक किनारे पर और टेबल को पूरी तरह से रोटेट करते हैं। जिस डायरेक्शन में ये निडल नॉर्थ को शो करने लगती है उस डायरेक्शन में हम यहाँ पर एक एरो मार्क करते हैं और उसको आगे नॉर्थ लिख देते हैं, जिससे प्लेन टेबल की नॉर्थ डायरेक्शन हमें पता चल जाती है। तो इसका यूज हम करते हैं प्लेन टेबल SURVEYING में। दूसरा जो COMPASS होता है वो है SURVEYOR COMPASS. SURVEYOR COMPASS और तीसरा जो है वो है PRISMATIC COMPASS. तुम्हारे पास तीन तरह के COMPASS हैं, trough compass, surveyor compass and prismatic compass. अब हम इन दोनों में डिफरेंस देखेंगे कि क्या डिफरेंस है। तो जो PRISMATIC COMPASS होती है उसमें यहाँ पर एक प्रिज्म लगा होता है, इसलिए भी हम इसको PRISMATIC COMPASS बोलते हैं। तो प्रिज्म की वजह से इसको PRISMATIC COMPASS बोलते हैं। और यहाँ पर PRISMATIC COMPASS में जो मैग्नेटिक नीडल होती है, मैग्नेटिक नीडल में मैग्नेटिक नीडल ग्रेजुएटेड सर्किल के साथ अटैच होती है। मैग्नेटिक नीडल ग्रेजुएटेड सर्किल के साथ अटैच होती है और इसका जो बॉक्स होता है वो मैग्नेटिक ग्रेजुएटेड सर्किल से फ्री होता है। जबकि SURVEYOR COMPASS में जो ग्रेजुएटेड सर्किल है वो बॉक्स के साथ कनेक्ट होता है और निडल फ्री होती है, निडल फ्रीली मूव करती है। और SURVEYOR COMPASS में जो निडल होती है वो ब्रॉड एज टाइप निडल होती है, जबकि PRISMATIC COMPASS में जो निडल है वो सॉरी SURVEYOR COMPASS में पॉइंटेड निडल होती है, जबकि PRISMATIC COMPASS में जो निडल है वो ब्रॉड एज टाइप है और वो बॉक्स ग्रेजुएटेड सर्किल के साथ अटैच होती है। यहाँ पर SURVEYOR COMPASS में जो ग्रेजुएशन होते हैं उसमें नॉर्थ और साउथ पे जीरो होता है और ईस्ट और वेस्ट पे नाइन्टी होता है।
और इसमें जो एंगल मेजर बियरिंग मेजर करते हैं वो क्वाड्रेंट बियरिंग सिस्टम या रिड्यूस बियरिंग सिस्टम मेथड में मेथड से इसको फाइंड आउट करते हैं इसकी बियरिंग। मतलब इसमें जो वेरिएशन होगा एंगल का वो जीरो टू नाइन्टी डिग्री होगा। और SURVEYOR COMPASS में जो रेफरेंस पॉइंट होता है वो दो होते हैं, नॉर्थ और साउथ। नॉर्थ से भी मेजर करते हैं हम बियरिंग और साउथ से भी मेजर कर सकते हैं, और क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों डायरेक्शन में ही हम बियरिंग को मेजर कर सकते हैं। जबकि सर्वे PRISMATIC COMPASS में ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर करते हैं और इसमें जो बियरिंग हमें मिलती है वो डब्ल्यू सी बी में मिलती है, होल सर्किल बियरिंग सिस्टम में इसकी बियरिंग मिलती है और वो जीरो टू थ्री सिक्सटी तक वेरी कर सकती है। PRISMATIC COMPASS में नॉर्थ पे 180, साउथ पे 0, ईस्ट पे 270 और वेस्ट पे 90 मेंशन होता है और ये डब्ल्यू सी बी में मेजर करता है। SURVEYOR COMPASS जो होता है वो हम बिना ट्राइपॉड के उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। मीन्स अगर हमें SURVEYOR COMPASS का यूज़ करना है तो ट्राइपॉड मस्ट होगा, बिना इसके हम यूज़ नहीं कर सकते। जबकि PRISMATIC COMPASS को हम अपने हथेली पे भी रख के यूज़ कर सकते हैं। इसको अगर अपने पास ट्राइपॉड नहीं भी है उस केस में भी हम PRISMATIC COMPASS से मेजरमेंट्स, बियरिंग मेजरमेंट्स कर सकते हैं। ये जो SURVEYOR COMPASS होता है इसकी एक्यूरेसी और प्रिसीजन ज़्यादा होता है as compare to PRISMATIC COMPASS, क्योंकि हम यहाँ पर इसको प्रॉपर अरेंजमेंट के साथ करते हैं। इसके लिए हमें ट्राइपॉड चाहिए और वो पूरी तरह से स्टेबल होगा। और इसमें angle zero to ninety degree quadrant bearing system में होता है, इसलिए ज़्यादा एक्यूरेट होता है, जबकि डब्ल्यू PRISMATIC COMPASS कम एक्यूरेट होता है in comparison to SURVEYOR COMPASS. But अगर हमें बहुत तेज़ी से वर्क करना है तो उस केस के लिए हम PRISMATIC COMPASS का यूज़ करते हैं। दूसरी चीज़, जब हम इसमें एंगल बियरिंग का मेजरमेंट करते हैं तो रीडिंग के लिए हमें क्या करना होता है कि सबसे पहले हम जो साइटिंग होती है, ये यहाँ पर आई वेंस लगे होते हैं, यहाँ पर स्लिट कटी होती है जिनको हम आई वेंस बोलते हैं, और यहाँ पर जो स्लिट कटी हुई है यहाँ पर एक क्रॉस हेयर लगा हुआ है जो कि इसको ऑब्जेक्ट when बोलते हैं। तो I when की स्लिट से हम ऑब्जेक्ट when को देखते हैं और इस ऑब्जेक्ट when में जो क्रॉस हेयर है उससे कोइंसाइड कराते हैं ऑब्जेक्ट को। तो SURVEYOR COMPASS में साइटिंग अलग पोजीशन से करनी होती है और रीडिंग पढ़ने के लिए हमें अलग पोजीशन पे आना होता है और हम उसको ऊपर से पढ़ते हैं। जबकि PRISMATIC COMPASS में साइटिंग यहाँ पर एक स्लिट कटी होती है जिससे हम ऊपर वाले स्लिट से हम साइटिंग करते हैं यहाँ पर, और उसके बाद जो सर्किल बना हुआ वहाँ से हम इसकी रीडिंग पढ़ते हैं। तो इसमें क्या करते हैं, साइटिंग ऊपर वाले स्लिट से करते हैं और उसी पोजीशन से ही हम जब सर्किल में देखते हैं तो रीडिंग हमें दिखाई देती है। तो मतलब रीडिंग और साइटिंग दोनों एक ही पोजीशन से हम कर सकते हैं इसमें। जबकि SURVEYOR COMPASS में हमें साइटिंग अलग पोजीशन से करनी होती है और फिर रीडिंग के लिए हमें उसके ऊपर से देखना होता है।
ठीक है, तो ये इसके कुछ ये डिफरेंसेस थे। और इसको भी जब इस COMPASS को भी जब भी हमें यूज़ करना होता है तो उससे पहले हमें इसका टेम्परेरी एडजस्टमेंट करना होता है, जैसा कि हमने पहले भी अपनी वीडियो में बता रखा है कि जो भी इंस्ट्रूमेंट होता है सर्वे का, उसको यूज़ करने से पहले उसका टेम्परेरी एडजस्टमेंट करना होता है। उसके तीन स्टेप, सेंटरिंग, लेवलिंग और फोकसिंग। यहाँ पर जो सेंटरिंग होती है वो सेंटरिंग का मतलब किसी भी पॉइंट के ऊपर COMPASS को फिक्स करना। लेवलिंग करने के लिए हम इसको, इसमें जो लेवलिंग करते हैं उसका ये मतलब हुआ कि जो सस्पेंडेड निडल है वो पूरी तरह से फ्रीली फ्लोट करे, जो पाइवेटेड निडल है वो पूरी तरह से फ्लोट करे और वो कहीं पर भी इससे टकराए नहीं, तो क्या होगा, वो फ्रीली फ्लोट कर सकती है और ईजिली रोटेट कर सकती है, नॉर्थ डायरेक्शन शो कर सकती है। इसलिए हमें इसको भी यूज करने से पहले इसका टेम्परेरी एडजस्टमेंट करना होता है। तो ये था आप ऑल अबाउट COMPASS. और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। Thank you.